तो चलिए हम कुछ और Mathematical operations की बात करते हैं जो कि हम अप्लाई करेंगे लिस्ट ऑफ series के ऊपर, मतलब एक से ज़्यादा series बनाएंगे और हम जो है उसके ऊपर, अ, Mathematical operation परफॉर्म करेंगे। तो इंपोर्ट pandas एज पी करा हमने, उसके बाद मैं एक series ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ जिसके अंदर मैं एक series बनाऊंगा, P dot series of let us से 1 2 3 4 और 5, ठीक है। इसके इंडेक्स भी अपन दे देते हैं, index is equals to, index is equals to x for x in A B C D E, ठीक है। अब मैं एक और series बना रहा हूँ जिसके अंदर क्या है, मैं लेट से series ऑब्जेक्ट 1 है, ओके। अब एक series ऑब्जेक्ट 2 भी बनाया मैंने जिसके अंदर मैंने वैल्यू डाली 11 12 33 44 और 55, ठीक है। ये अब इन दोनों series में कॉमन क्या है, कॉमन ये है कि इनके इंडेक्स जो है वो कॉमन है, इसके भी index A B C D ही है, इसके भी index A B C D ही है। तो दोनों जो series हैं उसमें सेम एड्रेस पे जो वैल्यूज़ हैं ये बैठी होंगी, बट वैल्यूज़ डिफरेंट होंगी। मैं एक और बना रहा हूँ series ऑब्जेक्ट 3 जो कि हमारी थर्ड series होगी, इस पर भी मैं वैल्यूज़ जो है डिफरेंट डाल रहा हूँ। और इस वाली में हम क्या करते हैं कि यार एड्रेस जो है ना इनके इंडेक्स, इनको भी बदल देते हैं, तो इसको रखते हैं पी डब्ल्यू एक्स वाई जी, ठीक है। तो हमारे पास तीन series बनी हुई हैं, series ऑब्जेक्ट 1 2 3, जिसके अंदर वैल्यूज़ हैं 1 2 3 4 5, इसका इंडेक्स कुछ ये है, इसकी कुछ वैल्यूज़ ये हैं, इसका इंडेक्स ये है और इसकी कुछ वैल्यू है, इंडेक्स ये है। अब हमारे को Mathematical ऑपरेशन परफॉर्म करना है। Mathematical ऑपरेशन क्या होते हैं, प्लस माइनस डिवाइड इनटू, ये होते हैं, राइट। तो मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, प्रिंट कर रहा हूँ series ऑब्जेक्ट 1 पहले ले रहा हूँ मैं, series object 1 plus series object of 2, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेगा, ये इन दोनों series को ऐड कर देगा। अब ऐड कैसे करेगा, सेम इंडेक्स पे जो वैल्यू होगी उसको ऐड कर देगा, यानी कि 1 plus eleven is equals to twelve, two plus twenty two equals to twenty four, three plus thirty three thirty six, ठीक है। रन करा मैंने तो देखो क्या हुआ, A B C D E index पे वैल्यू एक प्लस ग्यारह बारह, दो प्लस बाईस चौबीस, पाँच प्लस पचपन साठ, ठीक है। अगर मैं यार बात करूं कि यहाँ पर मैं ऑब्जेक्ट 1 और 3 को ऐड करूं तो क्या होगा, तो देखो कुछ आउटपुट में भाई साहब ये भयानक सी एन ए एन यानी कि नॉट अ नंबर वैल्यू आ गई। अब ये क्यों हुई, क्योंकि यार उसने देखा कि इन दोनों में तो एड्रेस भाई साहब सेम था, इन दोनों में इंडेक्स जो है वो डिफरेंट है। अब यार इंडेक्स ही डिफरेंट होगा तो वो दोनों इंडेक्स को मैच कैसे करेगा। यहाँ पर तो क्या था, ये एथ इंडेक्स पे जा रहा था इस वाले में और एथ इंडेक्स वाली वैल्यू को 1 और 11 को लेकर के ऐड कर रहा था। ई पे गया, इसकी ई पे गया यानी कि 5 और 55 पे गया और उनको ऐड कर दिया। लेकिन इसने देखा कि यार ये मैं ए पे गया और वी पे तो गया लेकिन कोई मैचिंग इंडेक्स तो है ही नहीं। तो इसने क्या किया, सारे इंडेक्स जो थे वो आउटपुट में दे दिए, A B C D E W X V Z और एन ए एन वैल्यू दे दी। क्यों दे दी, क्योंकि उसको वैल्यू मिली नहीं। इंडेक्स जो होते हैं वो सेम होने चाहिए हमारे Mathematical ऑपरेशन जब भी हम परफॉर्म करेंगे। बात आ गई समझ में, ठीक है। अगर हम नहीं करेंगे तो भाई साहब ये एन ए एन टिका देगा, ठीक है। अब मैं यहाँ पर जो है इन दोनों series की ही बात करूँगा, इसको मैं अभी बात नहीं करूँगा, ठीक है।
तो अब मैं यहाँ पर माइनस करता हूँ इन दोनों series को, देखते हैं क्या होता है। ओके, ऑब्जेक्ट ज़ीरो, ऑब्जेक्ट वन और two, okay object two object define नहीं था, ओके फाइन। सो यहाँ पर वन में से मैं दूसरे को माइनस कर रहा हूँ तो देखो क्या आया, one minus eleven is equals to minus ten, five minus fifty five is equals to minus fifty. तो यहाँ पर देखो यहाँ पर माइनस हो गई, मैं यहाँ पर इंटू भी कर देता हूँ तो ये दो one into eleven is equals to eleven eleven, two into twenty two twenty four, three into thirty three ninety nine, ठीक है। इसको अपन डिवाइड भी कर सकते हैं, पता है, डिवाइड किया तो one divided by eleven value कुछ ऐसी आई, राइट, क्योंकि ऑब्वियसली सेम प्रपोर्शन में है, ठीक है। तो ये कुछ वैल्यूज़ आ गए। अब मैं चाहता हूँ कि यार वन की पावर में मैं ग्यारह को चढ़ाऊँ, तो मैं इस तरीके से जो है डबल स्टार लगा करके एक्सपोनेंशियल में भी कर सकता हूँ। वन की पावर कितनी हो, इलेवन डाली तो वन की पावर कितनी डालो वन ही रहता है, राइट। टू की पावर ट्वेंटी टू वैल्यू कुछ ये हो गई, थ्री की पावर थर्टी थ्री ऐसी कुछ वैल्यू होगी, तो वो एक्सपोनेंशियल में जाएगी ई की पावर में, तो कभी कभार वैल्यूज़ नहीं दिखाएगा, ठीक है। बात आ गई समझ में, ठीक है। अब भाई कुछ vector ऑपरेशन भी तो हम परफॉर्म कर सकते हैं। तो मैं series ऑब्जेक्ट थ्री बहुत देर से बैठी हुई है तो इसको ले रहा हूँ, इज़ मोर देन हंड्रेड करते हैं अगर, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर कोई कंडीशनल वैल्यू डालता हूँ इज़ मोर देन हंड्रेड, तो देखते हैं क्या होता है। तो ये ट्रू फॉल्स दे देगा, यानी कि पहले चेक करेगा ये फर्स्ट इंडेक्स पे गया value is more than hundred और नॉट, बोलेगा येस वैल्यू, फिर गया यहाँ पे दो सौ बाईस पे मोर देन हंड्रेड ट्रू, तो ऐसे वैल्यू वो पास कर देगा। अगर मैं यहाँ पे दो सौ कर देता हूँ तो देखो अब यहाँ पर एक सौ ग्यारह दो सौ से बड़ी है, नहीं है, दो सौ बाईस दो सौ बड़ी है, येस बड़ी है, तो यहाँ पर पहला फॉल्स दे देगा, बाकी सब ट्रू दे देगा, राइट। तो पहला फॉल्स दे दिया, बाकी सब ट्रू दे दिया, सिंपल एज दैट। तो इस तरीके से जो है यार हम यहाँ पर कंडीशंस का भी यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से। और अगर मेरे को ट्रू फॉल्स नहीं चाहिए और मेरे को वैल्यूज़ चाहिए तो यार बहुत ही ईजी है, मैं इसमें इस ऑब्जेक्ट को लूँगा और इसको मैं एज ए ऑब्जेक्ट पास कर दूँगा। तो अब क्या होगा, ये इस कंडीशन को चेक करेगा, इस कंडीशन को चेक करेगा, ट्रू और फॉल्स चेक करेगा और उसके बाद जो है ये ऑब्जेक्ट के अंदर उस वैल्यू को रिटर्न कर देगा। तो जो जो वैल्यू ट्रू होगी, जो जो वैल्यू ट्रू होगी, जैसे एक सौ ग्यारह फॉल्स हुआ तो ये नहीं लेगा, दो सौ बाईस ट्रू हुआ तो इसने क्या किया, series ऑब्जेक्ट में दो सौ बाईस वैल्यू ट्रू हुई तो यहाँ पर इसने रिटर्न कर दी वैल्यू को, एज सिंपल एज दैट। तो देखिए यार कितना ईजी है ना, कितना मस्त और इंटरेस्टिंग चीज़ है यार ये कि हम जो है इस तरीके से Mathematical ऑपरेशन और vector ऑपरेशंस को परफॉर्म कर सकते हैं। तो एक लास्ट चीज़ और आ रही है आपके series के अंदर कि अगर मेरे को यार, मेरे पास सपोज इन सबको गायब कर देते हैं अपन, अब मेरे को इस टू वैल्यू को गायब करना है, राइट, तो मैं क्या करूँगा, तो मैं क्या करूँगा, series object one dot drop off इंडेक्स में यहाँ पे पास कर दूंगा। तो दूसरे इंडेक्स पे कौन है, zero one two, two index पे ये थ्री है, तो यहाँ पर ये जो है ड्रॉप हो जाएगा। अब ये ड्रॉप इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि अपन ने यहाँ पर इंडेक्स वैल्यू दे रखी है। अगर मैं इंडेक्स वैल्यू यहाँ पर गायब करूँगा तब जा कर के ड्रॉप करेगा, क्योंकि यार इंडेक्स हमारे ज़्यादा हो जाएंगे, वैल्यू कम होगी, ऐसा तो हो ही नहीं सकता ना। तो यहाँ पर ज़ीरो वन टू यानी कि थ्री वैल्यू गायब हो गई, right, one two three value गायब हो गई और फोर और फाइव हो गए। तो ड्रॉप का यूज़ करके हम किसी भी डेटा को डिलीट कर सकते हैं। समझ में आ गई बात। जैसे मैं यहाँ पर ड्रॉप ऑफ ज़ीरो करता हूँ तो ये जो वन वैल्यू है ये गायब हो जाएगी, तो वैल्यू उसमें आएगी टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। देखो टू थ्री फोर फाइव आ गई। अगर मैं को इसमें ही करना था, ये वाला था आपका, क्योंकि इसमें एरर आ रहा था, राइट, तो मैं इसको अगर थ्री करूँगा तो भी एरर दे सकता है। क्यों देगा? क्योंकि हमारे पास वैल्यू फाइव है और हमारे पास जो इंडेक्स है वो चार ही हैं, तो हमारे को हमेशा इंडेक्स और वैल्यू को संभाल के चलना है, ठीक है। बात समझ में आ गई। तो गाइस हमने बहुत सारी चीज़ें देखी यार series के अंदर, किस तरीके से जो है हम series को Mathematical ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं, vector परफॉर्म करते हैं, और किस तरीके से दो सी, दो series को ऐड करते हैं, और बहुत सारी कुछ चीज़ें। तो गाइस आने वाले लेक्चर में हम डेटा फ्रेम्स के ऊपर बात करेंगे। तो गाइस अगर कोई भी आपको डाउट हो तो यार कमेंट सेक्शन में कमेंट करना, अपन उसको सॉल्व करेंगे, और लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, take care and stay safe, stay home, bye bye.